नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का Mint Talk India में। आज के इस वीडियो में हम आपके कक्षा पाँच हिंदी के पाठ्यपुस्तक Rimjhim का पाठ नंबर पंद्रह Bishan Ki Dileri की कहानी पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर में हम जिस छोटे से बच्चे के बारे में पढ़ने वाले हैं उसका नाम है बिशन और उसकी दिलेरी की कहानी। दिलेरी का मतलब होता है कि बहादुरी, ब्रेवरी। ये शब्द आया है दिलेर से। दिलेर मतलब जो बहादुर हो, ब्रेव हो। बिशन बहुत ही दिलेर था और उसी की दिलेरी की, बहादुरी की हम कहानी पढ़ने वाले हैं। अब बिशन बहादुर क्यों है? क्योंकि उसने कुछ ऐसा काम करके दिखाया है जो ज़्यादातर बहुत कम ही लोग कर पाते हैं। उसने एक छोटे से पक्षी की जान बचाई है जिसका नाम है तीतर, जिसे कि ये तीतर मरते मरते बचा। इस तरीके के पक्षी को इंग्लिश में पैट्रिज भी कहा जाता है और इसे ज़्यादातर गेहूं की खेतों के आसपास ज़्यादा देखा जाता है। गेहूं इस तीतर को बहुत पसंद होता है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि इस तीतर को बहुत सारे लोग मार के चिकन मटन इत्यादि की तरह इसके मांस को पका के खाया जाता है और उसी वजह से इन तीतरों का बहुत शिकार भी किया जाता है। तो इस कहानी में हम ये पढ़ेंगे कि उसी शिकारी के द्वारा शिकार करने आए तीतर को हमारे बहादुर बिशन ने कैसे बचाया है। तो चलिए पढ़ते हैं। सुबह का समय था, पहाड़ों के पीछे से सूरज झांक रहा था। पहाड़ों के पीछे से जब सूरज उगता है अर्ली मॉर्निंग, तो ऐसा लग रहा था जैसे पहाड़ों के पीछे से सूरज झांक रहा हो। दस वर्ष का बिशन घर से बाहर निकल आया। तो बिशन जो लड़का है जिसकी कहानी हम पढ़ रहे हैं वो टेन इयर्स का है। वो अपने घर से निकल के आ रहा था। वह रोज इसी समय इसी रास्ते से कर्नल दत्ता के फार्म हाउस पर जाता था। कर्नल सेना के अधिकारी का एक पद होता है आर्मी में, इंडियन आर्मी में। तो बिशन इसी रास्ते से डेली कर्नल दत्ता जी के फार्म हाउस पर जाता था। फार्म हाउस एक ऐसी जगह होती है, एक ऐसा घर होता है जिसके आसपास बहुत सारे पेड़ पौधे लगाए जाते हैं, उनकी खेती की जाती है, जैसे apple tree, mango tree, banana tree. तो फार्म्स के बीच में जो घर बनता है उसे कहते हैं फार्म हाउस। तो ये फार्म हाउस किसका था? कर्नल दत्ता का था। और कर्नल दत्ता के घर में बिशन डेली इसी रास्ते से जाता था। कर्नल दत्ता की पत्नी पढ़ाई में उसकी मदद करती थी।
फार्म से लगे सेबों के बाग में, सेब मतलब एप्पल्स के बाग मतलब गार्डन, जो एप्पल के गार्डन थे उसमें कीटनाशक दवा का छिड़काव हो रहा था। कीटनाशक मतलब पेस्टिसाइड्स, जिससे छोटे-छोटे कीड़े जो पेड़ों पे लगते हैं उन कीड़ों को मारने के लिए जिन दवाइयों का इस्तेमाल किया जाता है, केमिकल्स, उसे कीटनाशक कहते हैं। और उसी कीटनाशक दवाइयों का छिड़काव, स्प्रे हो रहा था एप्पल के ट्रीज के ऊपर। और बहुत तड़के यह काम शुरू हो जाता था। तड़के मतलब बहुत सुबह सुबह, अर्ली इन द मॉर्निंग. तो बिशन अपने घर से निकलकर पतले से मिट्टी के रास्ते पे चल रहा था। बिशन पगडंडी से, पगडंडी मतलब नैरो रोड, पतला संकरा रास्ता से अभी सड़क तक आ ही रहा था कि उसे गोली चलाने की आवाज सुनाई दी। उसने इधर-उधर देखा पर कोई भी दिखाई नहीं दिया। वह कुछ ही दूर चला था कि उसे फिर से गोली चलाने की आवाज सुनाई दी। इस बार एक नहीं, दो तीन गोलियां एक साथ चली थी। और क्योंकि ये थोड़ा माउंटेन रीजन है तो गोलियां चलने की आवाज से क्या हुआ, गोलियों की आवाज से पूरी घाटी गूंज गई। घाटी मतलब वैली, जो अक्सर हमें पहाड़ों के बीच में ऐसा वी शेप का नजर आता है ना, वो होती है घाटी। और पहाड़ों की एक खासियत ये है कि जब भी आप हिल स्टेशन में जाके जोर से चिल्लाएंगे या फिर जोर की आवाज़ आएगी तो क्या होगा, वो साउंड जो है वो सीधा जाके पहाड़ों से टकरा के बाउंस बैक करता है और हमें अपनी ही आवाज़ दोबारा सुनाई देती है, जिसे हम इंग्लिश में इको करना बोलते हैं और हिंदी पे कहते हैं गूंजना। तो गोलियां क्योंकि बहुत ज़ोर की चलती है, बहुत ज़ोर से आवाज़ होती है, तो उनकी आवाज़ पूरी घाटी में गूंज गई थी। मतलब एक दो तीन बार तो गोली वैसी चली और आवाज़ गूंज कर फिर से चार पाँच छः सात बहुत बार फिर से सुनाई दी। उससे क्या हुआ, पंछी घबरा गए, आसमान में गोल गोल चक्कर काटने लगे, क्योंकि पक्षियों को पता होता है कि ये हंटर के बंदूक चलाने की आवाज़ होती है और पक्षियों को भी अपनी जान बचानी होती है। उन्हें लगता है कि कोई उन्हें ही अटैक कर रहा है, तो पक्षी भी आसमान में डर के मारे इधर-उधर उड़ने लगे और गोल गोल चक्कर काटने लगे। और बिशन, बिशन भी सहम कर, यानी कि डर कर, पेड़ों की आड़ में, पेड़ों के पीछे छिपकर खड़ा हो गया। सहम कर मतलब डर कर खड़ा हो गया। बिशन जहां खड़ा था वही चुपचाप खड़ा रहा, क्योंकि थोड़ा डर तो उसे भी लग रहा था कि पता नहीं किसकी आवाज है। उसे वहां से सीढ़ी नुमा खेत और फलों के बाग साफ-साफ दिखाई दे रहे थे। सीढ़ी नुमा मतलब स्टेप फार्मिंग वाले फील्ड।
जो दूर से दिखने पे किसी स्टेप्स की तरह, सीढ़ी की तरह लगते हों। इस तरीके की खेती ज़्यादातर हिली एरियाज में किया जाता है, जिससे कि ऊपर से बहता हुआ पानी कहीं नीचे बह के वेस्ट ना हो जाए, तो हर एक स्टेप में कुछ-कुछ खेती की जाती है ताकि बहते हुए पानी का इस्तेमाल सही तरीके से हो सके। तो बिशन भी जहाँ पे खड़ा था ना ऊपर, तो वहाँ से उसे सारे सीढ़ीनुमा खेत और फलों के बाग साफ-साफ दिखाई दे रहे थे और खेतों में काम करते हुए किसान भी बिशन को दिखाई दे रहे थे। फसल तैयार खड़ी थी, तैयार खड़ी थी मतलब सारे क्रॉप्स पूरे मैच्योर हो गए थे, वो हार्वेस्ट करने के लिए एकदम रेडी थे। सुबह की हल्की धूप में खेत सुनहरे दिखाई दे रहे थे, मतलब अर्ली मॉर्निंग के बाद जब सनराइज होता है और खेतों के ऊपर जब सूरज की रोशनी पड़ती है, तो क्योंकि ये खेत पूरे मैच्योर हो चुके थे, काटने के लिए एकदम तैयार थे, रेडी फॉर हार्वेस्टिंग, तो ये सभी matured crop golden yellow colour के दिखाई दे रहे थे सूरज की रोशनी में। सुनहरा मतलब गोल्डन कलर का दिखाई देना। बिशन अभी सोच ही रहा था कि गोली किसने और क्यों चलाई होगी, कि तभी एक और गोली की आवाज आई। एकाएक मतलब सडनली बिशन को गोली चलाने का कारण समझ में आ गया, क्योंकि जब फसल पक जाती है तब गेहूं के खेतों में दाना चुगने मतलब दाना खाने के लिए ढेरों तीतर, ढेरों मतलब बहुत सारे तीतर जो पक्षी है वो आ जाते हैं, क्योंकि इन्हें गेहूं बहुत पसंद है। और जब क्रॉप एकदम रेडी हो जाता है हार्वेस्ट के लिए, मतलब उसमें बड़े-बड़े दाने आ चुके हैं और वही गेहूं को खाने के लिए ढेरों तीतर आ जाते हैं। और शिकारी इस बात को जानते हैं, शिकारी मतलब हंटर्स जो तीतरों का शिकार करते हैं, और इसीलिए वे यानी कि शिकारी सुबह-सुबह ही तीतर मारने यहाँ चले आते हैं, क्योंकि अर्ली इन द मॉर्निंग सभी पक्षी दाना चुगने के लिए खेतों में चले आती हैं। पिछले साल भी शिकारियों ने इसी तरह बहुत से तीतर मारे थे। कुछ तीतर तो वे उठा ले गए, क्योंकि गेहूं तो बहुत ऊंचे-ऊंचे उगते हैं, तो शिकारियों को ये छोटे-छोटे बर्ड्स नीचे जमीन पे ढूंढने होते हैं। तो जो भी जितने भी तीतर शिकारियों को मिल जाएं, उन तीतरों को तो शिकारी उठा लेते हैं, और जो दिखाई नहीं देते, गेहूं के पौधों के नीचे ही छुपे हुए मरे हुए रहते हैं, उन तीतरों को शिकारी वहीं छोड़ जाते हैं। तो वही लिखा है, कुछ तीतर तो वो उठा ले गए और बाकी को वहीं छोड़ गए। खेतों को काटते समय, मतलब जब क्रॉप्स का हार्वेस्टिंग चल रहा होता है, पौधों को काटा जाता है, उस समय किसानों को बहुत से मरे हुए और जख्मी, जख्मी मतलब इंज्योर्ड, घायल तीतर मिलते थे। बिशन ने भी सोचा, कितना दुख पहुंचाने वाला काम करते हैं ये शिकारी।
वह समझ गया कि शिकारी ही तीतरों पर गोलियां चला रहा है, इसीलिए वह पेड़ों के किनारे किनारे चलने लगा। वह मतलब बिशन पेड़ों से सटकर धीरे धीरे चलने लगा। वह चलते चलते सोच ही रहा था कि इन शिकारियों को सबक सिखाना चाहिए। सबक मतलब इन शिकारियों को कुछ लेसन लर्न होना चाहिए, इन्हें कुछ सीख मिलनी चाहिए कि ऐसा काम करना कितना बुरा है। लेकिन उन्हें कैसे सबक सिखाया जाए, यह उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि तभी उसके पाँव के पास कुछ सरसराहट सी महसूस हुई। मतलब उसके पाँव को किसी ने, मतलब उसके पाँव में किसी चीज़ ने टच किया जिससे उसे हल्की हल्की गुदगुदी सी हुई, कोई चीज़ हिल रहा था। उसने देखा, बिशन ने देखा कि एक घायल तीतर गेहूं की बालियों के बीच फंसा छटपटा रहा है। गेहूं की बालियां क्या होती है? जैसे कि आप इस फोटो में देख रहे हो, गेहूं के जो सीड्स हैं वो इस तरीके के छोटे-छोटे ग्रुप्स में आते हैं और इन्हीं को गेहूं की बालियां कही जाती है। तो बिशन ने भी देखा कि एक इंज्योर्ड घायल तीतर गेहूं की बालियों के बीच में ही फंसा हुआ छटपटा रहा है। छटपटाना मतलब दर्द की वजह से जमीन में हाथ पैर मारना, क्योंकि उसे शायद गोली लगी थी, उसे बहुत दर्द हो रहा था। बिशन वही घुटनों के बल बैठ गया। उसने घायल तीतर को पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया, लेकिन घबराया हुआ तीतर छिटक कर खेत के और अंदर चला गया, क्योंकि तीतर को तो पता नहीं था कि उस पर गोली किसने चलाई। बिशन तो उसकी मदद करने गया था, लेकिन तीतर तो घबराया हुआ था, वो डर रहा था। तो उसे लगा कहीं ये बिशन ही मुझे ना मार डाले, इसीलिए तीतर और छिटक कर, मतलब डर के मारे अपने आप को वहां से दूर करते हुए खेत के और अंदर चला गया, जंप करके चला गया। बिशन जानता था कि शिकारी इस तीतर को ढूंढ नहीं पाएंगे, क्योंकि खेत के अंदर वो कितना ढूंढेंगे, और ये बेचारा घायल तीतर यहीं पे तड़प तड़प कर मर जाएगा। तो बिशन ने क्या किया, उसने स्वेटर उतारा और मौका देखकर तीतर पर डाल दिया, ताकि तीतर को पकड़ने में, उसे हाथ में लेके उठाने में इजी हो। तीतर स्वेटर में फंस गया तो बिशन ने उसे पकड़ लिया। बिशन ने उसे अपने सीने से चिपका लिया, मतलब प्यार से उसे हग कर लिया और खेत में से निकलकर पहाड़ी की ओर भागने लगा। बिशन अपने घर से निकलकर कर्नल दत्ता के घर जा रहा था।
ट्यूशन की पढ़ाई करने के लिए, लेकिन बीच में इतना सब कुछ हो गया, तो इसलिए बिशन भी तेजी से पहाड़ी की ओर भागने लगा। वह इतना तेज चल रहा था मानो उसके पंख लग गए हों। पंख लग जाना एक मुहावरा है जिसका मतलब बहुत तेज दौड़ना, एकदम पक्षियों की तरह उड़ने के जैसा तेज। कर्नल दत्ता के घर के रास्ते में एक तरफ गेहूं के खेत थे और दूसरी तरफ कंटीले तारों की बाड़। बाड़ मतलब फेंस, जिससे खेतों में बाउंड्री की जाती है। और ये फेंस किससे बनी हुई थी? कटीले तार, कांटों से भरे हुए तार की फेंस बनी हुई थी। बिशन वैसे तो कटीले तारों के बाड़ में से होकर निकल सकता था। यूजुअली उसे अगर ये फेंस क्रॉस करना होता था तो इनके बीच में से ही वो पैर डालकर एक जगह से दूसरे साइड में निकल जाता था, लेकिन आज तो उसके गोद में, उसके हाथों में तीतर है। परंतु इस समय वह दोनों हाथों से तो तीतर को पकड़े हुए था। तीतर को संभालना बहुत ज़रूरी था क्योंकि तीतर बेचारा वैसे ही घायल था, उसे और ज़्यादा चोट लगती तो वो वैसे ही मर जाता। इसीलिए वह खेतों के साथ-साथ छिप छिप कर चलने लगा ताकि शिकारी उसे देख ना ले। अगर शिकारी बिशन को देख लेंगे तो शिकारी भी समझ जाएंगे ज़रूर इस बच्चे के हाथ में कुछ तीतर है, तभी तो वो स्वेटर में छुपा के कुछ भाग रहा है। तो इसीलिए वह बिशन कुछ दूर ही गया था कि पीछे से एक भारी आवाज़ आई, लड़के रुक जा, नहीं तो मैं गोली मार दूंगा। लेकिन बिशन नहीं रुका, वह चुपचाप चलता रहा। रुकता है या नहीं? उस आदमी ने दोबारा चिल्लाकर कहा। तब तक बिशन कटीले तारों के पास आ गया था। उसका दिल तेजी से धड़कने लगा था क्योंकि बिशन को थोड़ा-थोड़ा डर भी लगने लगा था कि अगर ये शिकारी तीतर ले लेगा तो इस तीतर को तो मैं बचा नहीं पाऊंगा, ये शिकारी तो इसे मार डालेंगे। तो इसीलिए बिशन के लिए भी आगे बढ़ना मुश्किल लग रहा था। उसे लग रहा था कि अब तो बस शिकारी ये तीतर ले ही लेगा, लेकिन फिर भी वह रुका नहीं और ना ही उसने कोई जवाब दिया। तभी बिशन को भारी भरकम जूतों की आवाज सुनाई दी, जो जूते शिकारी पहने हुए थे, और वो जोर-जोर से दौड़ दौड़ कर बिशन के पास आ रहे थे, जो तेजी से उसके पास आती ही जा रही थी। जूतों की भारी भरकम आवाज। पीछे से आ रहा शिकारी गुस्से में जोर जोर से चिल्ला रहा था, मैं तुझे देख लूंगा, तू मेरा शिकार चुरा कर नहीं ले जा सकता। लेकिन बिशन को तीतर की जान बचानी थी। बिशन बिना कुछ सोचे समझे आगे चलता ही गया, चलता ही गया। बिशन के लिए आगे निकलकर भागने का रास्ता नहीं था। अगर वह सड़क से होकर जाता तो शिकारी को साफ-साफ दिखाई दे जाता और शिकारी जोर-जोर से दौड़-दौड़ कर उसके पीछे आ ही जाता, क्योंकि बिशन तो फिर भी दस साल का बच्चा है और शिकारी तो कोई बड़ा आदमी है, दौड़ के तो बिशन को पकड़ ही लेता। इसीलिए बिशन ने सड़क का रास्ता नहीं अपनाया। खेतों के बीच में से ही होकर वो भाग रहा था पहाड़ी की तरफ। इसीलिए उसने खेतों के छोटे रास्ते से जाना तय किया। तय किया मतलब डिसाइड किया, निश्चित किया। खेतों से आगे के रास्ते में कांटेदार झाड़ियां भी थी। इस तरीके की कांटेदार झाड़ियां बहुत सारे किसान अपने खेतों को जानवरों से बचाने के लिए करते हैं, ताकि कोई भी जानवर आके उनके खेतों को, उनके क्रॉप्स को खा ना ले। तो इसीलिए खेतों के आगे भी इस तरीके के कांटेदार झाड़ियां, झाड़ी मतलब बुशेस, छोटे-छोटे पौधे, छोटे-छोटे बुशेस जिनमें कांटे हों, इस तरीके की कांटेदार झाड़ियां थी। बिशन उसी रास्ते पर घुटनों के बल चलने लगा। घुटनों के बल चलना मतलब अपने घुटनों को नीचे करके नील डाउन होके, जैसे छोटे बच्चे घुटनों के बल चलते हैं वैसे ही बिशन चलने लगा। बहुत संभल कर चलने पर भी उसके हाथ पांव पर कांटों की बहुत सी खरोंचें उभर आई, क्योंकि ये कांटे बहुत ही शार्प होते हैं और अगर ये हमारे स्किन को टच कर ले तो वो स्क्रैच कर देते हैं, जिससे खून निकलने लगता है। खरोंचे मतलब स्क्रैच हो जाना। तो बिशन भी बहुत संभल कर चल रहा था, लेकिन फिर भी ये जो कांटेदार झाड़ियां थी, इन्हीं कांटों की वजह से उसके हाथ में, पाँव में बहुत सारे स्क्रैचेस हो गए थे, खरोंचे उभर आई थी और उन खरोंचों से खून भी निकलने लगा था। उसकी कमीज का, कमीज मतलब शर्ट, उसकी शर्ट का एक आस्तीन भी फट गया था। आस्तीन यानी कि स्लीव्स, एक हाथ का स्लीव्स फट गया था। वह जानता था कि कमीज फटने पर उसे माँ से डांट खानी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप अपने ड्रेस को गंदा करते हो, फाड़ते हो, तो मम्मी तो बहुत गुस्सा करती है। पर बिशन को इस बात का संतोष था, संतोष मतलब सेटिस्फैक्शन था, इस बात की खुशी थी कि अब वह, कि वह अब तक तीतर की जान बचाने में कामयाब रहा है। कामयाब मतलब सफल रहा है, सक्सेसफुल रहा है कि अभी तक मैं सोच रहा था शिकारी पकड़ लेगा, लेकिन शिकारी से मैं बचकर भाग निकलने में कामयाब हो पाया हूँ। तो इस चीज़ की बिशन को दिल ही दिल में बहुत खुशी थी, संतोष था। इसीलिए भले ही उसके हाथों पे खरोचे आ गई, खून निकलने लगा हो और उसका शर्ट का स्लीव्स ही फट गया हो, तो भी उसे उतना दुख नहीं हो रहा था।
झाड़ी से, कांटेदार झाड़ियों से बाहर आकर वह सोचने लगा कि कैसे पहाड़ों के कोने से फिसल कर नीचे पहुंचा जाए। लेकिन उस कोने में घास बहुत ही ज्यादा थी और ओस के कारण फिसलन भी। ओस क्या होता है? ड्यू ड्रॉप्स। अगर आपने अर्ली इन द मॉर्निंग घास को देखा है तो घास के ऊपर छोटे-छोटे पानी के ड्रॉप्स होते हैं, जिन्हें हिंदी में ओस कहा जाता है और इंग्लिश में ड्यू। और वही ड्यू जिसकी पानी होता है, अगर आप खाली पैर बिना कुछ चप्पल पहने दौड़ोगे तो आप फिसल जाओगे, स्लिप हो जाओगे। तो बिशन को भी वही लग रहा था कि कहीं मैं फिसल के गिर ना जाऊं, ये रास्ता तो ठीक नहीं लग रहा। बिशन थक कर, टायर्ड होकर वही एक किनारे बैठ गया और वो बैठे-बैठे सोच ही रहा था कि आगे और कैसे बढ़ा जाए। अभी वह बैठा ही था कि उसे पाँव की आहट, फिर से पाँव के आने की आवाज़ सुनाई दी। आहट मतलब आवाज़। आहट सुनते ही वह उठकर दौड़ पड़ा। लगता है फिर से कोई शिकारी मेरे पीछे आ गया, भागो। दौड़ते दौड़ते वह आधी पहाड़ी पार कर ही चुका था। उसके कपड़े पसीने से तरबतर हो गए। तरबतर होना मतलब बिल्कुल पूरी तरीके से भीग जाना, क्योंकि वो दौड़ रहा था, बहुत स्वेटिंग हो रही थी और उसका शर्ट भी पूरा पसीने से गीला हो गया था। फिर भी वह रुका नहीं और किसी तरह कर्नल दत्ता के फार्म हाउस के पिछवाड़े पहुंच ही गया। पिछवाड़े मतलब फार्म हाउस के पीछे के दरवाजे की तरफ, पीछे की तरफ। पिछवाड़े दरवाजा खुला था, पीछे साइड का जो डोर था वो ओपन था। उसने ताड़ के पेड़ का सहारा लिया। ताड़ का पेड़ कुछ ऐसा होता है, तो कर्नल दत्ता के फार्म हाउस के पीछे के साइड इसी तरीके के बहुत सारे पेड़ थे। इन पेड़ के ट्रंक के पीछे छिपकर उसने पेड़ की आड़ का सहारा लिया और फिर फार्म हाउस के अंदर पहुंच गया। तीतर को वह बड़ी सावधानी के साथ अपने सीने से लगाए हुए था ताकि तीतर को और ज्यादा दर्द ना हो। अब बिशन कर्नल दत्ता के फार्म हाउस तक पहुंच तो गया था, लेकिन पीछे तो शिकारी आ रहे थे दौड़ दौड़ कर। क्या बिशन तीतर की जान बचाने में कामयाब होगा? अगर कामयाब होगा तो कैसे होगा? उसने तीतर को बचाने के लिए क्या किया होगा, ये जानेंगे हम हमारे पार्ट टू वीडियो में, क्योंकि ये बहुत ही लंबा चैप्टर है, इसीलिए हम इसको दो पार्ट्स में कवर करेंगे। तो मिलते हैं हम बहुत ही जल्दी हमारे पार्ट टू वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद एवं आपका दिन शुभ रहे।
Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel Mint Talk India for more upcoming videos.